नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका TV27 news पर। मैं हूं आपके साथ योगेश पांडे। श्योपुर कांग्रेस विधायक बाबू जंडेल ने के भगवान भोलेनाथ के नाम पर की गई आपत्तिजनक बयान का वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होने के बाद प्रदेश के सियासत गर्मा गई है। बाबू जंडेल के इस वीडियो से जहां कांग्रेस बैकफुट पर है, तो वहीं बीजेपी समेत हिंदुवादी संगठन हमलावर नजर आ रहे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद विधायक ने सफाई भी दी है। बाबू जंडेल ने कहा है कि यह वीडियो पुराना है और जिसे आधा अधूरा और तोड़ मरोड़ कर वायरल किया गया है। वहीं कांग्रेस मीडिया विभाग के अध्यक्ष मुकेश नायक ने कांग्रेस विधायक का बचाव करते हुए कहा कि बाबू जंडेल के वायरल वीडियो को कांग्रेस ने 5 साल पुराना बताया है और यह वीडियो हास परिहास में बनाया गया कहा गया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस विधायक के एक मित्र जो बीजेपी में अब चले गए हैं, उनके द्वारा चुनावी फायदे के लिए इसे सार्वजनिक किया गया है। ये नहीं किया जाना चाहिए था। ये गांव की हास परिहास की परंपरा है। नायक ने कहा कि शंकर भगवान के मंदिर के लिए खुद बाबू जंडेल ने जमीन दान की थी, वो माफी भी मांग लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जिन्होंने सनातन का ठेका ले रखा है उनके राज में क्या हो रहा है। उन्होंने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि महंगाई, बेरोजगारी, बीज की कालाबाजारी, रेप, ये क्या सनातन संस्कृति का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि सनातन के नाम पर बीजेपी शोषण करती है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर बीजेपी ने कांग्रेस की विचारधारा को सनातन के खिलाफ बताया है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा का कहना है कि कांग्रेस के नेताओं के द्वारा लगातार सनातन विरोधी बयान दिए जाते हैं। यह पहली बार नहीं है जब कांग्रेस के नेता के द्वारा अलग अलग बयान दिए गए हों। हम इस मामले को लेकर शिकायत दर्ज कराएंगे। अपने बयानों को लेकर अक्सर विवादों में रहने वाले मध्य प्रदेश के श्योपुर विधानसभा से कांग्रेस विधायक बाबू जंडेल ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। अब देखने वाली बात होगी कि इस बयान का खामियाजा कांग्रेस को उपचुनाव में क्या भुगतना पड़ेगा। कुछ बयान हैं, उनको जरा सुनिए, सियासी प्रतिक्रियाएं, उसके बाद आज इसी मुद्दे पर करेंगे हम चर्चा।
ये वीडियो मैंने भी देखा, ये साल भर पुराना वीडियो है और मेरे कमरे पे मैं बैठा था और कुछ लोग बैठे थे। जब हमारे पार्वती और शिव जी की धार्मिक चर्चा चल रही थी, मैं शिव भगत हूँ और शिवलिंग पे से हमारी स्टार्टिंग बेस हुई है। तो शिवलिंग की परिभाषा जो मैंने लोगों को बताई, भाई शिवलिंग की परिभाषा क्या होती है, जो हमारी देसी भाषा में जो बातें थी वो मेरा वीडियो काट दिया गया। 15-20 मिनट हमारी धार्मिक शंकर जी की और सृष्टि की रचना की ऐसी उत्पत्ति की बातें चल रही थी। इसमें मैं एक सीधे प्रकृति का आदमी हूँ। मैं हर आदमी को मेरे मकान पे मैं जगह देता हूँ सोने की, चाहे वो बुरा हो चाहे दारू पीने वाला हो, वो कैसा भी हो, मैं सम्मान करता हूँ, सबको खाना खिलाता हूँ।
ये लोगों ने अभी जो मैंने वीडियो देखा जिसने वो मेरा खिलाफ डाला था, एक वो यहाँ का बुडेरा का एक लड़का था, तो उसका ताऊ जी नरेंद्र सिंह गुजर, वो मेरा मित्र रहा, शुरू से हम मित्र रहे हैं। मैंने उसका परिवार का बच्चा समझ के मैंने उसका सम्मान किया, बेटा था। अब शिवलिंग के बारे में हमारी वो परिभाषा चल रही थी। ये शिव पुराण में भी लिखा है कि शिवलिंग किसे कहते हैं, शिवलिंग की परिभाषा क्या है, शिवलिंग की अपनी पूजा क्यों करते हैं। तो पूरा मेरा वीडियो देखो, उसके बारे में बात चल रही थी। और वो हमारी कुछ भाषा मेरी, मैं मंच पे भी बोल देता हूँ तो मेरी जो देसी भाषा है, मेरा कल्चर है, वो मुँह से निकल जाता है। आज ये लोग रामनिवास जी और मध्यावती चुनाव हो रहे हैं, उस लड़के ने जो आउट किया उसका मैंने वीडियो देखा तो वो रामनिवास जी का आदमी है और अभी वो अपनी जेब गरम कर रहे हैं, ऐसे वीडियो ला ला के पैसे कमा रहे हैं। मैं शिव भगत हूँ, मेरा क्या बिगड़ेगा।
देखिए, सबसे पहली बात बताएं कि जो बाबू जंडेल का ये वीडियो वायरल हो रहा है, ये 5 वर्ष पुराना वीडियो है, आज का नहीं है। और ये हास परिहास, व्यंग और विनोद के क्षणों का वीडियो है। जहां तक उनकी इंटीग्रिटी का सवाल है, 5 एकड़ जमीन उन्होंने खुद शंकर भगवान के मंदिर में दान की है और वो पुजारी स्वयं उस मंदिर के पुजारी है जो 5 एकड़ जमीन दान करके उन्होंने शंकर भगवान का मंदिर बनाया है। ये वीडियो जो डाला गया है, उनकी एक मित्र जो वर्तमान विधायक के साथ बीजेपी में चले गए हैं, ये उनके पास था और उन्होंने ऐसे अवसर पर उसको डाला है ताकि स्थानीय एमएलए को चुनाव में उसका लाभ मिल सके। ये कोई इसमें दम नहीं है और ये एक सम्यक दृष्टि से लाभ और हानि का लेखा जोखा लगा के डाला गया वीडियो है।
लेकिन वो उसमें भगवान शिव के अपमान की बात कर रहे हैं, तो क्या कांग्रेस पार्टी सहमत है उस अपमान की बात से, उनकी बात से?
आपको लगता है मजाक में भी इस तरीके से उन्हें बोलना चाहिए, मजाक में
इस नहीं करना चाहिए, लेकिन इस देश में भगवान शिव लोगों के इतने प्रिय देव हैं, देवादिदेव महादेव, के लोग नंदी पर भी मजाक करते हैं, उन पर भी मजाक करते हैं, जो नहीं करना चाहिए। ये एक देहातों का एक ट्रेंड है, आप सब लोग इस बात को जानते हैं, उन्हें नहीं करना चाहिए। लेकिन वो शिव भक्त हैं, शिव मंदिर के लिए 5 एकड़ जमीन उन्होंने दी है जो रिकॉर्ड में है, और मंदिर उन्होंने बनाया है जो रिकॉर्ड में है, पुजारी वहां तैनात किया है उन्होंने जो रिकॉर्ड में है। इससे ज्यादा बड़ा प्रमाण और क्या हो सकता है।
सनातन को खत्म करने का शुद्ध इसकी मानसिकता दिखाई देती है। मैं राहुल गांधी और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे जी आपसे पूछना चाहता हूं कि ये कांग्रेस की मोहब्बत की दुकान है कि गाली की दुकान है? और कांग्रेस के एक विधायक के द्वारा भगवान शंकर पर इस प्रकार की टिप्पणियां और कांग्रेस नेताओं की चुप्पी। अभी मैंने सुना कि मध्य प्रदेश के अंदर मीडिया के मित्रों ने जब दिग्विजय सिंह और कांग्रेस के अध्यक्ष जीतू पटवारी से पूछा तो उन्होंने प्रश्न लेने से मना कर दिया। अरे देश आपसे पूछना चाहता है कि आपकी ये दुकान, जिसे आप मोहब्बत की दुकान कहते हैं, गाली की दुकान कांग्रेस बनी है और आप सनातन को खत्म करना, हिंदू देवी देवताओं का लगातार अपमान करना, यही आपका एजेंडा है। इसके बारे में क्या राहुल गांधी और खड़गे जी आप इससे सहमत हैं? ये जवाब देश और सनातनी भारत के लोग आपसे पूछ रहे हैं कि इसका जवाब कांग्रेस दे या फिर बाबू जंडेल के खिलाफ कांग्रेस क्या कार्रवाई कर रही है।
क्या बीजेपी कोई थाने जाएगी इसको लेकर एफआईआर दर्ज कराएगी?
देखिए, समाज के लोग इसके ऊपर प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहे हैं, लोगों ने प्रदर्शन किए हैं, लोगों ने कंप्लेंट की है और भारतीय जनता पार्टी भी इनके खिलाफ लीगल कार्रवाई भी करेगी।
सर, दिग्विजय सिंह ने भी एक पोस्ट किया है, अनिरुद्धाचार्य को फर्जी बाबा बता रहे हैं।
ठीक है, धन्यवाद।
दिग्विजय सिंह तो सनातन के खिलाफ कौन क्या है मैं ये नहीं कहता, लेकिन उन्हें आनंद आता है हिंदुत्व पर, सनातन पर, देश पर आक्रमण करने में, बदनामी करने में, और इसके तो पारंगत हैं, वो तो ब्रांड एम्बेसडर हैं।
तो आपने सुनी ये सियासी प्रतिक्रियाएं। अब चर्चा की शुरुआत करेंगे। हमारे साथ कुछ मेहमान जुड़े हुए हैं, आपका तारुफ करा देते हैं। योगेश गुप्ता जी हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं। योगेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका TV27 news पर। संतोष परिहार जी हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं। संतोष जी, आपका भी बहुत स्वागत है TV27 news पर। अब जिस तरीके से बयान को लेकर के सियासी घमासान मचा हुआ है संतोष जी, ये कहा जा रहा है कि पुराना वीडियो हो तोड़ मरोड़ करके दिखाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि हास परिहास में ये वीडियो बनाया गया था और ये बातें, ये वक्तव्य कहे गए हैं। लेकिन हास परिहास की भी अगर जिक्र किया जाए तो ईश्वर को लेकर के कौन ऐसे वक्तव्य देता है?
देखिए, ईश्वर को लेके सनातन की बात जहाँ तक भगवान के मामले में लेके कौन लेकर तोड़ मोड़ के करा गया है और उनका खुद भी आया बाबू जंडेल जी का बयान आ चुका है, उन्होंने सफाई भी दी है। और भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी के धर्मगुरु तो राम रहीम है, राम रहीम को उन्होंने बेल करा दी। राम रहीम किस आरोप में जो सजा मिली हुई है, राम रहीम कितने बार बाहर जेल से बाहर आ चुके हैं।
हम्म
तो ये भारतीय जनता पार्टी कुसुम मेंदोला ने क्या बोला था भगवान के बारे में, और सीता मैया के बारे में इन्होंने क्या बोला था प्रदीप पटेल ने। तो ये देखिए, जो जहाँ तक जो बातें करते हैं इसमें, अब ये 5 साल पुराना वीडियो है, काट छाट के लगाया है, कैसे क्या करा है, ये बिल्कुल जो है जांच का विषय। आप पुष्टि कर रहे हो क्या इस वीडियो की, आप FIR कर दीजिए। ये जो बात है ना, बिल्कुल जो करे, जो जनता को जो आप इस धरती पे कौन है जो भगवान को नहीं मानता? संभव है क्या जो शंकर भगवान को नहीं मानेगा?
हम्म
भाई भारतीय जनता पार्टी ने क्या ठेका लेकर रखा है क्या सनातन का? हम क्या सनातनी नहीं है क्या?
हम्म
हमें भगवान जो है, ये जो बात है इसके अंदर अब इसकी पुष्टि आप कर रहे हो क्या इस वीडियो की? वीडियो की पुष्टि कोई कर नहीं रहा है। वो कह रहा है 5 साल पुराना है। बाबू जंडेल जी बोल रहा है काट छाट के, बोले मेरी छवि को धूमिल करा जा रहा है, मैंने 5 एकड़ जमीन दान में दी है। तो ये जो आजकल जो काट छाट के वीडियो काट करके जो करा जाता है, ये घोर वो है, इसकी जांच करना चाहिए
ठीक योगेश जी, ठीक है, ठीक है योगेश जी, ये वीडियो पुराना बताया जा रहा है और दूसरी बात ये कहा जा रहा है कि जब कोई भी व्यक्ति उस भगवान भोलेनाथ के लिए मंदिर के लिए जमीन दे सकता है, मंदिर बनने के लिए 5 एकड़ जमीन दे सकता है, तो वो ऐसे वक्तव्य क्यों देगा भला?
और जांच का विषय है।
देखिए योगेश जी, कांग्रेस पार्टी और उसके नेताओं ने परिणति बना ली है कि हमेशा सनातन का अनादर करना, प्रभु श्री रामलला के अस्तित्व को निकालना, उनकी प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम का बहिष्कार करना और रोजा इफ्तार में शिरकत करना। कांग्रेस पार्टी के तथाकथित युवराज और तथाकथित पंडित, जनेऊधारू पंडित राहुल गांधी को ये निश्चित रूप से इस पर कुछ प्रतिक्रिया जाहिर करना चाहिए कि जिस प्रकार उनकी पार्टी के एक विधायक ने भगवान महादेव के बारे में इतने अशोभनीय शब्द, जिसकी पुष्टि मांग रहे हैं मेरे साथी प्रवक्ता, जिसकी पुष्टि स्वयं कहने वाले ने कर दी कि ये मेरा पुराना वीडियो है, और क्या पुष्टि चाहिए।
हम्म हम्म
अभी कथन करने वाला स्वयं ये स्वीकार कर रहा है कि ये मेरे संगी साथी के पुत्र ने इस वीडियो को बनाया है, और उस वीडियो में स्पष्ट रूप से नजर आ रहा है कि वो नशे की हालत में है।
हम्म
और चलिए, बाबूलाल जंडेल के जो भी उनका कल्चर है, जिस कल्चर की उन्होंने बात करी, हम उस पर नहीं जाते, लेकिन उस पर मीडिया कांग्रेस के जो चेयरमैन है, जो स्वयं महापंडित है मुकेश नायक जी, उनका अभिकथन बड़ा आश्चर्यचकित कर देने वाला इसलिए है योगेश जी कि वो देवाधिदेव महादेव के बारे में बोलते हैं कि हास्य परिहास की बात है।
हम्म हम्म हम्म
कितनी निंदनीय वक्तव्य मीडिया चेयरपर्सन की हैसियत से उन्होंने दिया है।
लेकिन ये भी तो कहा जा रहा है कि वो दरअसल वीडियो पुराना है और उसे अब उपचुनाव से पहले जानबूझकर इस तरीके से वायरल किया जा रहा है और वो भी तोड़ मरोड़ करके पेश किया जा रहा है।
पुराना हो या नया हो, ये जांच का विषय है और उसके अनुसंधान पे जाएगा। निश्चित रूप से इसके खिलाफ FIR होगी। और कांग्रेस पार्टियों के ये जो वक्तव्य है कोई नए नहीं है, चाहे इनके कपिल सिब्बल हो या पूर्ववर्ती नेता जितने भी रहे हों, उन्होंने समय समय पर सनातन का न केवल निरादर किया है बल्कि घोर अपमान किया है। तुष्टीकरण की राजनीति के चलते ये हमेशा हिंदू धर्म को आड़े हाथों लेते हैं, चाहे प्रदेश स्तर पर इनके नेता दिग्विजय सिंह जी हो या राष्ट्रीय स्तर पर राहुल गांधी हो या अन्य नेता हो। तो इस प्रकार के वक्तव्यों से निश्चित रूप से सनातन प्रेमियों की भावनाएं आहत होती है और प्रतिक्रिया स्वरूप जो स्वयं को पंडित मानते हैं, मुकेश नायक जी है भी विद्वान है, बावजूद इसके उनका इस प्रकार का कथन कि हास्य प्रयास की बात है, ये गले नहीं उतरता है।
चलिए ठीक बात है योगेश गुप्ता जी, आपने जो बात कही हम संतोष जी से इसका जवाब लेंगे। लेकिन आप लोगों को सनातन का जो ठेका लेने का कांग्रेस आरोप लगा रही है कि आप लोगों ने ठेका लेकर रखा है, सनातन को किसी दायरे में बांधा जा सकता है क्या?
प्रश्न मुझसे है।
हाँ
देखिए योगेश जी, निश्चित रूप से सभी सनातन का मतलब सभी सनातन प्रेमी, सर्वधर्म समभाव, सभी पार्टियों के नेताओं को आगे आकर सनातन के हित में यथासंभव प्रयास करना चाहिए, कार्य करना चाहिए,
हाँ, अरे प्रयास सभी पार्टियों को नहीं, प्रत्येक व्यक्ति को करना चाहिए। इसमें पार्टी का तो कोई बात ही नहीं पार्टी के।
प्रत्येक व्यक्ति को करना चाहिए, प्रत्येक व्यक्ति को करना चाहिए।
देखिए हाँ, लेकिन इसमें जो आपको ठेस पहुंचती है, अभी जैसे संतोष जी कह रहे थे कि आपके नेताओं के भी बयान आते थे, आपके भी नेताओं के बयान आए हैं।
आज की देश में दुर्भाग्य की बात यह है, दुर्भाग्य की बात यह एक
हम कभी भी किसी भी पार्टी का कोई भी नेता या कोई भी व्यक्ति ऐसे बयान देता है तो उसका कतई समर्थन नहीं करता हूं। और अभी भी मैं दो चार नाम ऐसे गिना सकता हूं जो कि पहले दूसरी पार्टी में थे और ऐसी ऐसी बातें बोल रहे थे वो भगवान के लिए, भगवान राम के लिए या अन्य भगवानों के लिए, कि सुनना भी मुझे लगता है दुश्वार होगा। और वो आज आपकी पार्टी में है और ओहदे पर बैठे हुए हैं, पदों में बैठे हुए हैं।
नहीं, निश्चित रूप से
तो वही जो कांग्रेस सवाल पूछ रही, मुद्दा वही है कि क्या ये ठेका केवल बीजेपी ने ले रखा है?
देखिए,
अगर जांच का विषय था तो पहले जांच हो जाती, उसके बाद ऐसे वक्तव्य आने चाहिए, बयान आने चाहिए था।
नहीं योगेश जी, देखिए, दुर्भाग्यपूर्ण हालात ये है आज के परिवेश में कि सनातन को या हिंदुत्व को इतना सॉफ्ट टारगेट बना लिया है कि जिसकी जो मर्जी आए वो कुछ भी कह देता है और बाद में यू टर्न मार लेता है।
हम्म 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 हम्म
वहीं दूसरे आप किसी अन्य धर्म के बारे में बोल के देखिए, तुरंत सर तन से जुदा हो जाता है।
हम्म हम्म हम इस इस बात ठीक है, ठीक, इस बात पे आएंगे, इस बात से आपसे सहमत भी हैं, किसी दूसरे धर्म के बारे में कोई कुछ नहीं बोल सकता है, कोई भी वक्तव्य नहीं दे सकता।
या क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी के बारे में कह दीजिए है, कोई कुछ नहीं बोल सकता, चाहे वो बॉलीवुड हो या।
हाँ, एक कमेंट संतोष जी का ले लेते हैं, उसके बाद इस पर हम बात करेंगे थोड़ा सा। संतोष जी।
योगेश जी, कुसुम महदेवी जी ने क्या बोला था धर्म के बारे में, प्रदीप पटेल जी ने सीता मैया के बारे में क्या बोला था, इनके मंत्री ने, ऐसे बहुत सारे बयान आ जाएंगे। वो सबसे बड़ी बात तो जिनका बाबू जंडेल की जो बात हो रही, उन खुद ही बोल रहे हैं कि मेरी छवि धूमिल करने के लिए जो है ये करा जा रहा है, उनका ही बयान आ गया, उनने भी दिया है। और जो ये जहां तक जो सनातन धर्म की बात है, सनातन धर्म इतना कमजोर थोड़ी है कि जो ये व्हाट्सएप इंडस्ट्री हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी ये तो नहीं बता रही है कि इनके नेता जो है राम रहीम को क्यों छुड़वा के, चुनाव के पहले क्यों छुड़वाया उन्होंने, क्यों पेरोल दी और कितने बार पेरोल दी। राम रहीम के बलात्कार के आरोप में जो है अंदर है, सजा काट रहे हैं, सजा के बाद कितने बार पेरोल दिलाएगी भारतीय जनता पार्टी के कितने लोग उससे।
ठीक है संतोष जी, ये सारी बात राम रहीम के क्यों छुड़वा दिया गया, ठीक है, वो सियासी मामले बहुत दूर दूर तक आप जा रहे हैं, फिर अगर हम ही फिर हम दूसरे प्रदेश में हम चले जाएंगे, अभी अभी हम भी नॉर्थ में चले जाएंगे तो फिर आप कहेंगे कि नहीं वो ऐसा मामला नहीं है।
नहीं, बात उसकी नहीं है, देखिए हम उसकी बात कर रहे हैं।
इंडिया गठबंधन का भी हम जिक्र करने लगेंगे तो कहेंगे वो हमारी पार्टी का मतलब नहीं है। वो क्या आप लोगों ने ठेका ले रखा है क्या? सनातन धर्म कमजोर नहीं है, सनातन कमजोर नहीं है, हिंदू समुदाय कमजोर नहीं है, लेकिन क्या आप लोगों ने ठेका ले रखा है क्या कमजोर करने का? आप लोग क्यों उलझुल बयान देते हैं? आप लोग और अन्य किसी धर्म के बारे में क्यों नहीं बयान देते हैं? मुस्लिम समुदाय के बारे में कभी आपने अब बयान दे करके देखिए, अब क्यों नहीं देते हैं? या ईसाई धर्म के किसी अन्य किसी भी धर्म के बारे में, उनके जो ईश्वर है उनके बारे में आप बोल करके देखिए, आपको पता चल जाएगा कौन कमजोर है।
नहीं, आप बोलिए ना, आप क्या बोल रहे हैं, रोज ही बोलते हैं। आप उसकी बात जो कर रहे हैं, जो योगेश की बात कर रहे हैं, मैं तो बोल रहा हूँ ना कि वीडियो की पुष्टि आप कर रहे हैं क्या? एक बात। नंबर दो, अगर उनकी कोई वो है तो उसकी जांच होना चाहिए। और जो बातें कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं, नेता है, जो कुसुम बघेला ने पूरे बोला था, प्रदीप पटेल ने बोला था आपके सीता मैया के बारे में, और भी सैकड़ों नेता निकल जाएंगे जो बात।
अब फिर चलिए, ये सवाल तो मैंने योगेश जी से पूछा, ये सवाल तो मैंने पूछ लिया ना योगेश जी से, ये आपका सवाल था, मैंने पूछ लिया योगेश जी से। मैं तो सभी राजनीतिक दलों के लिए कह रहा हूं, मैं किसी एक के लिए नहीं बोल रहा हूं, लेकिन आपकी तरफ से कुछ ज्यादा इस तरीके के बयान आते हैं, मैं उन पर जिक्र कर रहा हूं, मैं आपसे जवाब चाह रहा हूं। बाकी तो मैंने योगेश जी के जो नेता हैं, उनके पार्टी के जो नेता हैं, उनके लिए तो मैंने उनसे पूछा।
वो जो क्राफ्ट वीडियो किसकी, उस वीडियो की पुष्टि कर कौन रहा है, कौन कर रहा है उस वीडियो की पुष्टि? वो खुद ही बोल रहा है कि मेरी छवि धूमिल करने के लिए किया जा रहा है, मैं तो हर बार मैं भंडारा कराता हूँ, 5 एकड़ जमीन दान में दी, वो खुद ही पुष्टि नहीं कर रहा है। और वो कोई कह रहा 5 साल पुराना है, वो इसकी जांच करे जो करना है। लेकिन जो सनातन धर्म हमारे भगवान इतने वो थोड़ी है कि भगवान के बारे में कोई वो कैसे बोल रहे हैं कोई बात उसकी है ना कि जो हमारी छवि को इतना धूमिल करने के लिए जो ये जो IT जो व्हाट्सएप इंडस्ट्री से जो निकाला जाता है उसको जनता को परोसा जाता है, चुनाव के समय आगे नहीं किए परोसते हैं, तो ये अपने सनातन धर्म के लिए अच्छा है क्या?
ये वक्तव्य दिया गया ना, आप मानते हैं ना कि वो पुराना वीडियो है, आप ही के नेता ये बात मान रहे हैं ना, अगर पुराना वीडियो है तो इसका मतलब कभी ना कभी तो बोला गया।
नहीं सुनिए आप, मेरा कहने का मतलब ये है कि जो पुराना वीडियो काट छाट करके व्हाट्सएप एजेंसी से क्या करा गया है, और बहुत सारे वीडियो ऐसा मिल जाएंगे आपको, उनका खुद का बयान आ गया। और आप इस बात ये बताइए कि वो 5 साल पुराना तो मुकेश नायक जी ने बोला, उन्होंने कहा इसमें बाकी बाबू जंडेल जी बाद में उनका आया कि बोले मैं जो है मेरी छवि धूमिल करने के लिए करा जा रहा है, मैं बहुत धर्म धार्मिक आदमी हूँ, मैंने 5 एकड़ जमीन दान में दी और सारी चीजें। जो भगवान के बारे में ऐसा बोलना और जो लोग फैला रहे हैं वो खुद ही सबसे बड़े विरोधी हैं। हमारे धर्म का मजाक हम खुद ही उड़ा रहे हैं। अरे कार्रवाई करिए, जांच करिए जो करना है, और इसी को फैला के, झूठ फैला के जो मास्टर जी क्या क्या चल रहा है देखते रहो आप उसके अंदर।
ठीक है, ठीक है, अब आपकी बात आ गई, अब कार्रवाई करिए।
योगेश जी बात उसकी नहीं, अपने
योगेश जी, ये बात कही जा रही है कि भाई आप FIR लिखवा लेते हैं, आपके तमाम नेता हैं, आपके तो तुरंत नेता कोई ना कोई FIR लिखवाने कहीं चला जाता है, किसी भी थाने में लिखवा देते, उस पूरे मामले की जांच होती और जांच में अगर दोषी पाए जाते तो उन पर कार्रवाई होती। लेकिन ये जो ठेकेदारी वाली बात आ रही है, आप कह रहे हैं हिंदू धर्म को ठेस पहुंचाया जा रहा है, सनातन धर्म को ठेस पहुंचाया जा रहा है। सनातन अपने अंदर झांकिए, प्रत्येक व्यक्ति के अंदर सनातन है और सनातन जो है, सनातन में तो ब्रह्मांड समा सकता है, तो उसको तोड़ा और कमजोर कैसे किया जा सकता है? ये मैं बात मान ही नहीं सकता, पहली बात तो। दूसरी बात, हिंदू धर्म की बात कही जाती है, अरे हिंदू धर्म में कितने बयानबाजी होती है और कितना जहर घोला जाता है आपको मालूम है? एक दूसरे प्रदेश की घटना मैं बता रहा हूं, कल का बयान है, उसमें भी ब्राह्मणों को, बनियों को कहा जा रहा है कि कोई ठेकेदार तो है नहीं, आपके विधायक बोल रहे हैं और आपके विधायक भारतीय जनता पार्टी के, और उनके साथ ही नगर पालिका के चेयरमैन मौजूद हैं, वो भी बयान का समर्थन कर रहे हैं। मतलब हिंदू धर्म को बिखरा, आप कह रहे हैं कि विपक्ष तोड़ रहा है, विपक्ष हिंदू धर्म में भटकाव करने की कोशिश कर रहा है, आप कह रहे हैं बटेंगे तो कटेंगे, और उसके बाद अब हिंदू धर्म में बांटने का कौन काम कर रहा है? आप जातिवाद के ये नफरत का बीज ये कौन बो रहा है? आप सभी लोग बो रहे हैं ना, उसमें सभी लोग हिस्सेदारी हैं, सभी लोग उसके पात्र हैं। ऐसा तो है नहीं कि केवल कांग्रेस है या केवल बीजेपी है। जी योगेश जी बोलिए।
देखिए योगेश जी, आपने पूछा हिंदू धर्म को बांट कौन रहा है। मोहब्बत की दुकान खोलने वाले जातिगत जनगणना के आधार पर पूरे देश और प्रदेश को विभाजित करने पर तुले हुए। इन्हीं के पूर्ववर्ती नेता श्रीमती इंदिरा जी और राजीव जी कहा करते थे, जात पर ना पात पर मोहर लगेगी हाथ पर। आज राहुल गांधी जी और खड़गे जी क्या कह रहे हैं? पूरे देश और प्रदेश को जातिगत जनगणना के आधार पर विभिन्न समाज को बांटना चाह रहे हैं। अथक प्रयासों के बावजूद, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के अथक प्रयासों के बाद आज पूरा हिंदू समाज एकत्र हुआ है।
इसमें बहुत कठिन प्रयास किए गए हैं और इस प्रकार संगठित होने के बाद उसको तोड़ने वालों की निश्चित रूप से निंदा ही नहीं, भर्त्सना करनी चाहिए। आप एक तरफ तो सनातन प्रेमियों से वोट मांगते हैं, दूसरी तरफ सनातन प्रेमियों को निरादर करते हैं, उनका अपमान करते हैं। बाबूलाल जंडेल नशे में दिख रहे हैं, ना कांग्रेस से कोई नेता इस बात की पुष्टि कर रहा है, ना ही उनके मीडिया चेयरमैन। मीडिया चेयरमैन प्रबुद्ध आदमी है, प्रबुद्ध व्यक्ति है, बावजूद इसके वो उसको हास्य प्रयास का नाम दे रहे हैं। आपने ब्रह्मांड का उल्लेख किया, पूरे ब्रह्मांड जिसमें समाया हुआ है वो देवाधिदेव महादेव है। उनके बारे में इस प्रकार के अशोभनीय शब्द न केवल शर्मनाक है बल्कि भर्त्सना योग्य और निश्चित रूप से हिंदूवादी संगठन इनके खिलाफ एफआईआर कराएंगे, इनके खिलाफ एफआईआर कराएंगे, एफआईआर कराएंगे जी योगेश जी, एफआईआर होगी।
कांग्रेस यही तो कह रही है, कांग्रेस यही तो कह रही है कि आप जांच करवाइए, सरकार आपकी है, आप जांच करवाइए, दोषी हैं तो दोषी पाए जाते हैं तो उनको सजा दीजिए। लेकिन ये उपचुनाव से पहले ये जो स्टंटबाजी की जा रही, कांग्रेस यही तो आरोप लगा रही है आप पर।
देखिए, चुनाव भारतीय जनता पार्टी अपने संगठन के दम पर और निश्चित रूप से प्रदेश में जन कल्याणकारी, गरीब कल्याण से लेकर जन कल्याण तक की जो नीतियों को सर्व वर्ग और सर्वहारा, सबका साथ सबका विकास करते हुए भारतीय जनता पार्टी का जो विजयी रथ बढ़त चल रहा है वो ऐसे ही हवा में नहीं चल रहा। हम 24/7 सतत प्रयासरत रहते हैं कि मध्य प्रदेश की जनता का उन्नयन कैसे हो, हमारे किसानों का उन्नयन कैसे हो, हमारी लाडली बहनों का उन्नयन कैसे हो, हमारी माँ बहन बेटियों की सुरक्षा कैसे हो, इसके लिए निरंतर प्रयास करते हैं।
हम्म हम्म ठीक
2003 का मिस्टर बंटाधार का मध्य प्रदेश याद कीजिए, वो तब ना सड़क होती थी, ना बिजली होता था, ना पानी होता था।
ठीक है, ठीक है ठीक ठीक है, ठीक है।
आज हम सड़क, बिजली, पानी के मामले में आत्मनिर्भर है, सरप्लस है।
आप काम पर वोट मांगेंगे, काम पर चुनाव लड़ रहे हैं। संतोष जी, आपके सारी जो बातें हैं उनको खारिज करते हुए योगेश जी कह रहे हैं कि ये दरअसल कोई चुनावी स्टंट नहीं है। चुनाव तो वो लड़ेंगे अपने कामों पर, उनकी सरकार ने जो काम किया मध्य प्रदेश में और उसी पर वो वोट मांगेंगे। आप बेवजह उन पर आरोप लगा रहे हैं।
नहीं, क्या है योगेश जी, बात बेवजह आरोप की नहीं है, हम तो आरोप लगा नहीं रहे। भारतीय जनता पार्टी, ये बताइए कि जो इनकी व्हाट्सएप इंडस्ट्री है, जो इनके अंदर जो इतने ज्यादा जो अपने धर्म का, आज हिंदू धर्म का, हिंदू लोग ये फैला फैला के, झूठ फैला फैला के पूरे देश के अंदर की साथ हिंदू ऐसा बोल के मिलावट करके ये शोभा देता है क्या?
हम्म हम्म
हमारा धर्म हमारा इतना ज्यादा, आप किसी और किसी, आपने बहुत अच्छी बात बोली कि और किसी धर्म के बारे में जरा फैला के देखो, सही कर देंगे।
हम्म हम्म
आप अपने धर्म के बारे में, खुद के धर्म के बारे में खुद फैलाते हो कि अभी योगेश जी कह रहे हैं कि हम इकट्ठा हैं हिंदू।
हम्म
अरे हिंदू भैया इकट्ठा, हिंदू इकट्ठा, हिंदू इकट्ठा तो हमेशा हिंदू सनातन धर्म धर्म है, राजनीति अलग है।
हम्म हम्म
अगर भगवान भगवान श्री राम, भगवान शंकर भगवान, इस पूरे विश्व में कोई आदमी है जो इनको नहीं मानते? ये तो बिल्कुल बेवजह की बातें करते हैं। लेकिन इसके बारे में भी आपको सोचना पड़ेगा कि हमारे धर्म का मजाक अपन खुद ही उड़ा रहे हैं, खुद ही अपन फैला रहे हैं, उनने ऐसा कर दिया। चुनाव के स्टैंड के चक्कर में काट कटाट करके जो दिखाना, अरे इसके अंदर कार्रवाई जांच कराइए, कार्रवाई करिए, जो करना हो करिए।
ठीक,
इसको फैला के आप क्या बताना चाहते हो पूरे देश के अंदर, पूरे
चलिए ठीक है। आपकी लगातार ही मांग है कि जांच कराई जाए और उसके बाद जो भी दोषी पाया जाता है अगर तो उस पर कार्रवाई की जाए, बेवजह इस तरीके के वीडियो वायरल करके उस पर सियासत ना की जाए। बहरहाल सियासत करनी भी नहीं चाहिए और ऐसे मुद्दों पर खास तौर पर, माफ़ कीजिएगा योगेश जी आपको रोकना पड़ा है क्योंकि समय का अभाव, इसलिए मुझे चर्चा को यहीं पर विराम देना पड़ रहा है। आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। तो लगातार जिस तरीके से बयानबाजी का दौर जारी है उपचुनाव के पहले भी, और इसी बीच ये वीडियो वायरल हो रहा है जिस पर सियासी तनातनी भी देखने को मिल रही है। मेरे साथ फिलहाल इतना ही। खबरों के लिए आप बने रहिए TV27 news के साथ। नमस्कार।